हमारे देश में love jihad के मामलों में लगातार इजाफा हो रहा है। आए दिन खबरें आ रही हैं कि फलां स्थान पर जबरन धर्म परिवर्तन करवा कर लड़की से शादी कर, कर दी गई या फिर फलां स्थान पर पहचान छिपाकर हिंदू लड़की को प्रेम जाल में फंसाया गया और उससे शादी कर ली गई। लेकिन आज जो हम खबर हम आपको दे रहे हैं उसमें love jihad का एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। इस मामले में love jihad की सोची समझी साजिश रचाई जा रही है। घटना में एक युवती हिंदू लड़कियों पर जबरन धर्म परिवर्तन करने का दबाव बनाती है। यही नहीं, इसके लिए वो हिंदू लड़कियों को तरह-तरह के लालच भी देती है। लेकिन इस युवती के मंसूबे कामयाब होते इससे पहले ही पुलिस ने इस युवती को गिरफ्तार कर लिया। क्या है पूरा मामला, जानते हैं विस्तार से। दरअसल एक लड़की जिसके तीन नाम हैं, सना खान, रफीकुनिशा खान और पायल खान। ये तीनों नाम हम नहीं बता रहे हैं, बल्कि ये तीनों नाम खुद आरोपी युवती ने पुलिस को बताए हैं। मामला यह है कि इंदौर में लॉ की छात्राओं पर धर्म परिवर्तन करने का सना खान दबाव बना रही थी। इसके लिए वो उन्हें लालच भी देती थी। पुलिस ने love jihad और ब्लैकमेलिंग के मामले में आरोपी युवती को गिरफ्तार किया है। अब इंदौर में लॉ कर रही एक छात्रा ने पुलिस को तहरीर दी कि सना खान नाम की एक युवती उन पर धर्म परिवर्तन करने का दबाव बना रही थी। आरोपी ने तहरीर देने वाली छात्रा और उसकी सहेली को धर्म परिवर्तन के लिए उकसाया था। उसने कहा कि वो मुस्लिम समुदाय में अमीर घरानों के लड़कों के साथ उसकी शादी करवा देगी, इससे उन्हें काफी अच्छा पैसा भी मिलेगा और बच्चों की शिक्षा में लाभ भी मिलेगा। टाउन इंस्पेक्टर उमराव सिंह ने इस मामले में बताया कि महिला के खिलाफ मध्य प्रदेश की धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम और धमकाने का केस दर्ज किया गया है। पुलिस ने आरोपी को ट्रेस कर उसे गिरफ्तार किया। आरोपी की सलीम खान नाम के एक युवक से शादी हुई है। वो इंदौर में इवेंट मैनेजमेंट का काम करती है और वो इंदौर में 40 से अधिक लड़कियों के संपर्क में है। बताया जा रहा है कि मामले में जब युवती से पूछताछ हुई तो शुरुआती पूछताछ में पहले युवती पुलिस को गुमराह करती रही। बाद में जब पुलिस ने उस पर जोर दिया तो उसने बताया, पहले उसने लॉ की छात्राओं की जानकारी निकाली और उनसे संपर्क किया। इसके बाद सामान्य बातचीत करती थी, लेकिन बाद में वो धर्म परिवर्तन के लिए दबाव बनाने लगी। बाद में वो मुस्लिम लड़कों से शादी करवाने का भी लालच देने लगी। फिलहाल युवती के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे जेल भेज दिया गया है। अब इस मामले में आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
VK News राष्ट्र के नाम।